दोस्तों, जब जब दिनेश कार्तिक का बल्ला जमकर बोलता है, तब तब ये युवा खिलाड़ी बेंच पर बैठकर रोता है। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी? कौन है वो खिलाड़ी जिसका कैरियर दिनेश कार्तिक की वजह से लगभग खतरे में पड़ गया है? बताएंगे इस वीडियो में। अगर आप भी हैं भारतीय टीम के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी श्रृंखला की शुरुआत बीस सितंबर को हुई। इसके पहले मुकाबले में हमने देखा कि कैसे भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया के हाथों बहुत ही बुरी तरीके से शिकस्त झेली थी। इस मुकाबले में भी हमने देखा था कि यहाँ पर Team India की प्लेइंग इलेवन में यहां पर Rishabh Pant का नाम नहीं था। ऐसे में दोस्तों, इस मुकाबले में शानदार हार के बाद सबको लग रहा था कि रोहित शर्मा अगले मुकाबले में कुछ बड़ा बदलाव करेंगे, क्योंकि भारतीय टीम बहुत बुरी तरीके से मैच हार गई थी। लेकिन दोस्तों, अगला मुकाबला जो कि नागपुर में हुआ, उस मुकाबले में भी हमने देखा कि यहां पर आठ आठ ओवर के मुकाबले में भारतीय टीम के गेंदबाज यहां पर दोस्तों काफी अच्छी तरीके से ऑस्ट्रेलिया को नब्बे रन पर रोकने में कामयाब रहे। लेकिन बल्लेबाजी में हमने देखा कि भारतीय टीम ने दिनेश कार्तिक को मौका दे दिया था, लेकिन Rishabh Pant को मौका नहीं दिया था। न केवल कार्तिक को मौका मिला, बल्कि कार्तिक का बल्ला जमकर बोला। इस मुकाबले में हमने देखा कि कार्तिक ने दो गेंदों में दस रन बनाए थे। दोस्तों, इस शानदार बल्लेबाजी की बदौलत यहां पर Rishabh Pant के लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो गई, क्योंकि जब जब दिनेश कार्तिक का बल्ला बोलता है तब तब Rishabh Pant को यहां पर टीम से बाहर होने का डर रहता है और वो डर अभी भी बना हुआ है, क्योंकि दोस्तों Rishabh Pant को अभी भी पिक नहीं किया जा रहा था। दोस्तों दरअसल दोस्तों अगर यहां पर इंडिया की प्लेइंग इलेवन को देखा जाए तो यहां पर उनको यहां पर पिक तो किया गया दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में, लेकिन उनकी बल्लेबाजी नहीं आई। बल्लेबाजी नहीं आई, इसका मतलब यही है कि Rishabh Pant के लिए प्रॉब्लम और बढ़ सकती है अगर इसी तरह से दिनेश कार्तिक का बल्ला बोलता रहा तो। दोस्तों अगर बात करें दिनेश कार्तिक की, तो शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। उसी के साथ दोस्तों Rishabh Pant जो कि दोस्तों अभी युवा खिलाड़ी हैं, चौबीस साल के Rishabh Pant ने अभी तक यहां पर भारतीय टीम के लिए इक्यावन टी ट्वेंटी मुकाबलों में तेईस की औसत और एक सौ छब्बीस के स्ट्राइक रेट से यहां पर दोस्तों नौ सौ चौंतीस रन बनाए हैं। लेकिन दोस्तों वो इससे अच्छे बल्लेबाज, क्योंकि सत्तानबे आईपीएल मैचों में उन्होंने अभी तक चौंतीस की औसत और एक सौ सैंतालीस के स्ट्राइक रेट से शानदार दोस्तों यहां पर अट्ठाईस सौ अड़तीस रन बनाए। लेकिन इनसे बढ़िया बल्लेबाजी इस समय दिनेश कार्तिक कर रहे हैं, जिन्होंने पिछले मुकाबले में भी दो गेंदों में दस रन बनाकर यह बता दिया कि वो पूरी तरह से फॉर्म में और वर्ल्ड कप में अगर Rishabh Pant का सिलेक्शन होगा तो दिनेश कार्तिक के खराब प्रदर्शन से ही होगा। आपके हिसाब से दिनेश कार्तिक और Rishabh Pant में कौन बेहतर खिलाड़ी है, comment करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।